हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे आलू और सूजी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो 10 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये हमने एक उबला हुआ आलू लिया है और ये ग्रेटर लिया है बारीक वाला। तो इसको आलू को हम ग्रेट कर लेंगे। तो हमें इसमें बिल्कुल भी इस नाश्ते में कोई गुठली नहीं चाहिए, इसलिए हम इस आलू को पूरा ही आलू को ग्रेट कर लिया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक कप सूजी। तो ये एक कप सूजी हमने डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं एक कप मट्ठा। तो अगर मट्ठा ना हो तो आप दही डाल सकते हैं, या फिर दही भी ना हो तो आप पानी डाल सकते हैं इसमें एक कप, और उसके बाद नींबू का रस आप डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मसलते हुए और मिक्स कर लेते हैं। तो अच्छे से सूजी और आलू और जो मट्ठा हमने डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से मिक्स करेंगे इसको। तो ये आप देखें हमने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। उसके बाद 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे और 10 मिनट के बाद इसे हटा लेंगे ढक्कन को। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे चेक कर लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सी सूजी भी एकदम बढ़िया सी फूल गई है, अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो थोड़ा इसे मिक्स कर लेंगे ऐसे करके। तो ये अच्छे से हमने मिक्स कर दिया इसको। उसके बाद क्या करेंगे, इसमें आधा कटा हुआ प्याज डाल देंगे बारीक कट करके, और आधी शिमला मिर्च को भी हमने कट कर लिया था बारीक करके। तो सब्जियां आपके पास जो भी हों वो आप डाल सकते हैं इसमें। और एक टमाटर के हमने बीज निकाल दिए थे, उसे भी बारीक कट कर लिया था। और दो हरी मिर्ची कट करके डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। हम आधी चम्मच नमक इसमें डाल रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा साबुत जीरा डाल लेंगे। तो मसाले भी आप जो भी खाते हो वो आप मसाले इसमें डाल सकते हैं। आधी चम्मच ही हम लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। थोड़ा सा धनिया की पत्तियां डाल लेंगे। और उसके बाद थोड़ा सा हम मैगी मसाला इसमें डाल रहे हैं। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ज़रूर से डालिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आता है ऐसी चीज़ें। तो ऐसे करके और बढ़िया सा इसे मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी हमने सब्जी डाली है वो बढ़िया सी सूजी में और इसमें मिक्स हो जाए अच्छे से करके। मसाले सारे मिक्स होने चाहिए। तो ऐसे ही मसलते हुए और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। थोड़ा सा हम पानी डाल रहे हैं इसमें क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। तो थोड़ा सा पानी, दो चम्मच के करीब पानी डाल लेंगे और इसको फिर मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सा बैटर बन के तैयार हो गया है। उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने एक पैन रख दिया गैस में। तो इसमें हम तेल डाल लेंगे।
तो जो भी तेल आप यूज़ करते हो वो आप डाल दीजिएगा। तो दो चम्मच तेल हमने डाल दिया है। उसके बाद हम थोड़ा सा इसमें राई डाल लेंगे और थोड़ा सा हम सफ़ेद वाले जो तिल होते हैं वो हम डाल रहे हैं। अगर आप खाते हो तो डालिएगा, नहीं तो आप स्किप कर दीजिएगा, क्योंकि इससे बहुत अच्छा क्रंच आता है, तो इसलिए हम डाल रहे हैं। एकदम क्रंची सा लगता है नाश्ता और, और भी टेस्टी लगता है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा भुनने देंगे। और उसके बाद जो बैटर हमने बनाया है उसको हम, ये छोटे साइज़ की करछी है तो हम एक एक करछी इसमें डाल रहे हैं। तो ऐसे करके और एक एक करछी डालते रहेंगे, जितने भी इसमें आएंगे उतने हम डाल लेते हैं। और गैस को मीडियम पे ही, मीडियम और लो के बीच में ही रखेंगे, ज़्यादा तेज़ भी नहीं करेंगे, एकदम से ये जल जाएगा, फिर पकेगा नहीं, ये जल जाएगा। तो इसलिए लो फ्लेम पे ही इसको बढ़िया सा बनने देंगे। तो ढक लेंगे इसे दो, दो तीन मिनट के लिए। तो दो तीन मिनट हो गए हैं, ये अच्छा ड्राई हो गया ऊपर से भी। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको पलट लेते हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा कलर आने लग गया है इसमें। तो ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी ऐसे ही सेक लेंगे। तो सबको पलट लेते हैं। तो गैस को हम बिल्कुल भी तेज़ नहीं करेंगे, लो और मीडियम पे ही रखेंगे और इसको बढ़िया सा दोनों साइड से सेक लेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे करके, और एक बार हम फिर से पलट लेंगे इसको और थोड़ा सा दूसरी साइड से भी और सेक लेंगे। और जितने भी हमारे पास बचे हुए हैं वो भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये दो, ये आप देखिए हमने उलट पलट दो तीन बार करी तो ये बढ़िया से सीख के तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो बिल्कुल भी तेल भी नहीं है इसमें, एकदम से बहुत ही कम तेल में बन के ये नाश्ता तैयार हो जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। और ये आप देखिए तो कितना टेस्टी सा लग रहा है देखने में ही। तो इसको सॉस के साथ या फिर आप ऐसे ही भी खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। Thank you.